असलाम अलेकुम दोस्तों मेरा नाम है सर्फिल्ला और आप देखरें टेक्निकल लाइफ एक चैनल आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने डिवाइस से अपने कंप्यूटर को या लैप्टूप को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं ठीक है आप जो भी करना चाहें अपने मोबाइल से ही कर सकते हैं तो सबसे पहले अगर आप लोगोंगे ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो grit करले मेरा यप किएस्भूक उसको भी आप लाइक कर सकते हैं, ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो, सबसे पहले आप गूगल में जाके सर्च कीजिए टीम वीवर, ठीक है, यह मैं टीम वीवर सर्च किया हूँ, उसके बाद मैं स्क्रोल करके नीचे करके आपको देखाता है यह है, देखें, ट यह आइड आ गया इसमें भी, अब फिर से इसको करता हूँ, टीम वीवर, यह है फ्रेंस, सॉरी, यह है, टीम वीवर, रिमोट सपोर्ट, जो लिखा है, रिमोट एक्सेस, सर्विस डिस्क, इस पे हम किलिक करेंगे, अब गलत किलिक कर दिया था, तो यह पेज ओपन होने के बाद, आप इसको इधर से डाउनलोड करें, डाउनलोड टीम वीवर, जो लिखा है, इस पे किलिक करके, डाउनलोड करें इसको, इधर डाउनलोड इंग शुरू हो गया, ओके फ्रेंज, तो यह डाउनलोड हो चुका है, ठीक है, अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे, तो इस पे हम किलिक करते हैं, यह इंस्टॉल का अप्सन आ रहा है, हम इसको परस्नल पे आके टिक लगाएंगे, यह बेसिक पे नहीं लगाएंगे, यह परस्नल नॉन, कमेरिकल यूज, जो लिखा, इस पे हम किलिक मारते हैं, इधर बेसिक पे भी रहने देंगे, ठीक है, और उसके बाद इधर भी टिक लगाना है हमको, परस्नल नॉन कमेरिकल यूज, एक्सेप्ट करते हैं, इसको हम मिनिमाइज कर देते हैं, यह इंस्टॉल हो रहा है, तब तक मैं आपको बता दूँ कि आप अपने मोगाइल में जाएं, मोगाइल में जाने के बाद मोगाइल में भी आपको एक अप्लिकेशन डाउनलोड करना परेगा, पुलेस्टोर में जाएं, पुलेस्टोर खोलता हूं में, उसके बाद इधर भी अपसर्च कीजिए टीम वीवर, यह आगे है टीम वीवर, दिखा के मैं इस पर किलिक करता हूं, उसके बाद जो यह फर्स्ट वाला है, इसको हम डाउनलोड करेंगे, टीम वीवर for remote control जो लिखा है, इसको हम अभी इंस्टॉल करते हैं, एंस्टॉल हो आए, मुत्व मैं, बताता हम आपको केसी, अपको कंट्रोल करना है, यह सत्रा एंभी कहा है, सत्रा पॉइंट सत्र, एंभी कहा है, डाउनलोड हो रहा है, डाउनलोड हो यह फिर आपको आगे बाताता हूं, ठीके तो यह डाउंलोड हो चुक है अब हम इसको ओपएन करने के बाद इसको हम नेक्स वारते हों, फिर सहंने जेशने नेक्स्ट्र अब ढॉन करते हैं, उसके बाद जो आप कंप्यूटर में जो खोले थीम वीवर डाउनलोड की है उसको अपन कर लें उसके बाद आपको क्या करना है यह जो आईडी है एलाव्ल रिमोट कंट्रोल लिखा है जो यूर आईडी यहां पर हम आईडी लिखते हैं अपना तो लिखेंगे कहां आपने मोईल में लिखेंगे यहां जाके, जो जो लिखा है, 38198, 381989022, ठीक है, तो ये अब हो गया, इसको हम, रिमोट कंट्रोल फे किलिक करते हैं, प्रीज वेट कनेक्टिंग बता रहा है, इनकमिंग कनेक्टिंग इधर कनेक्शन देखा रहा है, इधर की कनेक्ट कोई कर रहा है, बता के, अभी ये पासवर्ड भी माँगेगा, आइ, ये हो जाएक है, मुश्किल नहीं है, ये देखिए, ये हो गया, अभी ये पासवर्ड मांग रहा है, अभी मैं इस पर पासवर्ड डालूँ गा, इसका वाला यह वाला यह जो पासवर्ड लिखा है इदर पासवर्ड यह हम इस पर लिखेंगे उसके बाद देखेंगे आपकी बहुत तर्थ यह असानी से यह कनेक्ट हो जाएगा मेरे मोबाइल से तो लिखता हूँ मैं अब हो गया है अब हम ओके पर क्लिक करेंगे मोबाइल में ओके का बटन क्लिक करेंगे उसके बाद देखना फ्रेंड्स यह देखो आ गया ना पूरे एकदम अभी मैं इसको जो चाहूं वो कर सकता हूं इधर से मैं माइं कंप्यूटर में जाता हूं इस पर मोबाइल पर हम डेवल क्लिक करेंगे सेम से माउस के तरह तो यह ओपन होगा उसके बाद हम इसको कोई से भी एक ड्राइब ओपन कर लेते हैं उसके बाद अए उसके बार अएधर से करके अपकोई भी वीडियो भी चैलो कर सकते हैं यह मोवी है to to estates सब्सक्राइब कर सकते हैं अभी हम इसको रिसाइज कर सकते हैं कि अभी हम इसको रिसाइज करते हैं अधिया है है अगी अधिया है और फ्रेंट्स को अभी कटिंग करते हुए पहले कर तो ओके ठीक है तो आप देख सकते हैं कि मेरा कंप्यूटर जो है कनेक्ट हो चुका है आप इससे चला सकते हैं अपने कंप्यूटर को आप अपने मोगाल से उम्मीद करते हूं दोस्तों कि आप लोग को मेरा वीडियो यह पसंद आया होगा और अगर पसंद आया हो तो प्लीज लाइकन शेयर कीजिए ओके गुडबाई मिलते हैं अगली वीडियो में